फ्रेंड्स, अपने एक व्यूअर ने रिक्वेस्ट किया कि Gynecomastia यानी कि मैंस बूब्स के ऊपर एक वीडियो अपलोड की जाए। फ्रेंड्स, बहुत ही कंफ्यूज करने वाली बीमारी होती है ये, क्योंकि अक्सर जो लोग इस बीमारी के शिकार नहीं होते वो भी ये सोचते हैं कि वो Gynecomastia के शिकार हैं, और वो लोग जो मैन बूब्स यानी Gynecomastia के शिकार हैं वो ये समझ ही नहीं पाते कि अब आगे क्या करना है इससे छुटकारा पाने के लिए। फ्रेंड्स, Gynecomastia से रिलेटेड जितने भी सवाल आपके मन में चल रहे हैं उन सब का जवाब इस वीडियो में दूंगा, तो फ्रेंड्स प्लीज वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि सेक्स और फिटनेस से रिलेटेड वीडियोस आप तक आसानी से पहुंचे तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हेलो एवरीवन, मैं Dr. Farooq Obaidullah, आप सभी का आपके अपने चैनल पर स्वागत है जहां बातें होती हैं सेक्स और फिटनेस की। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम Gynecomastia को समझते हैं। फ्रेंड्स, जब एक लड़का जवान होता है, जब उसकी उम्र 12-13 साल से लेके 21-22 साल के बीच में होती है, तो उसके बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन एक मेल हार्मोन होता है। इस टेस्टोस्टेरोन हार्मोन के प्रोडक्शन के बढ़ जाने की वजह से ब्रेन कंफ्यूज हो जाता है। उसे लगता है कि टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का प्रोडक्शन ज़्यादा होने लगा है, इसलिए वो एक एस्ट्रोजन नाम का हार्मोन प्रोड्यूस करने लगता है जिसका प्रोडक्शन बढ़ा देता है। जिस तरीके से टेस्टोस्टेरोन हार्मोन एक मेल हार्मोन होता है, वैसे ही एस्ट्रोजन हार्मोन एक फीमेल हार्मोन होता है। जब इस हार्मोन यानी कि एस्ट्रोजन हार्मोन की प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाती है बॉडी के अंदर, तो एक मेल, मेल बूब्स यानी कि Gynecomastia का शिकार हो जाता है। आपकी भाषा में अगर कहा जाए तो बॉडी के अंदर होने वाला एक केमिकल लोचा है जिसकी वजह से एक मेल Gynecomastia का शिकार हो जाता है। अब सवाल ये बनता है कि कैसे पता करेंगे कि आप Gynecomastia के शिकार हैं या नहीं। तो अपने पूरे हाथों को अपने चेस्ट के उस हिस्से पे रखेंगे जहां पे आपको ये शक हो रहा है। आप पूरे चेस्ट को हाथों से कवर कर लेंगे, हल्का सा प्रेस करेंगे, बहुत सॉफ्टली प्रेस करना है, कस के प्रेस मत कीजिएगा। जब बहुत सॉफ्टली प्रेस करेंगे तो अगर आपको पेन हो रहा है या आपको अपने चेस्ट के हिस्से में, निप्पल के पास या पूरे हिस्से में गोलाई में एक लंप जैसा हाथों में इकट्ठा हो रहा है, मांस का टुकड़ा एहसास हो रहा है, एक गांठ की तरह एहसास हो रहा है ऐसे पकड़ने पे, तो आप Gynecomastia के शिकार हो सकते हैं। लेकिन ऐसे प्रेस करने पे आपको किसी भी तरीके का कोई मांस के लोथड़े का एहसास नहीं हो रहा है, किसी गांठ का एहसास नहीं हो रहा है, पेन नहीं हो रहा है, तो ज़्यादा चांसेस है कि आपको लोअर चेस्ट में फैट है। आपको सिर्फ अपनी डाइट और वर्कआउट पे काम करने की ज़रूरत है। अगर वो बॉडी का फैट है यानी कि लोअर चेस्ट का चेस्ट का फैट है, तो सिर्फ एक्सरसाइज और डाइट के ही ज़रिए आप इस चेस्ट फैट को ख़त्म कर सकते हैं, क्योंकि ये Gynecomastia नहीं है। लेकिन मान लेते हैं कि वो लंप आपको है, तो ऐसे हालत में ट्रीटमेंट की जहां तक बात है, तो अगर आपकी एज 13-14 साल जो बताया है उससे लेके 20-22 साल के बीच में है, तो सबसे अच्छा आपके लिए यह है कि किसी होम्योपैथिक डॉक्टर से मिलिए। होम्योपैथ में हार्मोनल इंबैलेंस को सही करने की बहुत ही अच्छी मेडिसिन्स हैं।
तो अगर आपकी एज 13 से 22 के बीच में है तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, नॉर्मल ट्रीटमेंट से ही आप सही हो जाएंगे। और बहुत से बच्चे, बहुत से टीनेज के बच्चे ऐसे भी होंगे या 13 से 22 के बीच के बच्चे ऐसे भी होंगे जो बिना ट्रीटमेंट के ही उनके मैन बूब्स जो है, उनका Gynecomastia है, एज के हिसाब से सही हो जाएगा। लेकिन अब अगर आपके साथ ऐसा है कि ये के साथ परमानेंट हो चुका है, 22 से ज़्यादा एज आपकी हो चुकी है, काफ़ी समय से आपको ये एहसास हो रहा है, तो ट्रीटमेंट के नाम पे एफडीए ने अभी किसी भी मेडिसिन को ये नहीं कहा है कि इस मेडिसिन के इस्तेमाल कर लेने से Gynecomastia सही हो जाएगा। तो ट्रीटमेंट का सिर्फ एक ही रास्ता है, सर्जरी। सर्जरी से डरने की ज़रूरत नहीं, बहुत ही आसान सर्जरी है। अपने पहचान में, अपने इर्द गिर्द में, अपने शहर में जो भी अच्छा सर्जन आपको लगता है उनसे जाके कंसल्ट कीजिए। ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं, ये किसी को भी हो सकता है, हार्मोनल इम्बैलेंस है, किसी की भी बॉडी में हो सकता है, तो बहुत उदास होने की ज़रूरत नहीं कि ऊपर वाले ने आपको ही क्यों चुना है। आप सर्जन से मिलें, आपकी सारी समस्या ख़त्म हो जाएगी। इस उम्मीद के साथ आपसे विदा लेता हूँ। मेरी बातें आपको समझ में आई होंगी। अगर आपको लगता हो मैं मेरे वीडियोस आपके लिए, आपका फ्रेंड्स के लिए, इस सोसाइटी के लिए थोड़े से भी फायदेमंद हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks a lot.